झालंत, यहां व바bro न लागू है, तो तो क्यूं आये हो भी हार से ? तो बिहार सरकार को सीधा जवाब देना चाहिए, एकाइबार में लेटर इसू कर देना चाहिए वह भी हार में भी डो मेसायल लागू हो गया आज रात से यह सबसे पहले ही सरकार को करना चाहिए जैसे जैसे कर रहा है दूसरा राजबाले यहां भी हो से करना चाहिए सीधा नौकरी नहीं देना चाहिए अगर ऐसा इस चीज़ पर रोक लगा जाता तो पंगाल का स्टुडेंट लोग को तो कभी बिहार में आना ही नहीं चाहिए क्यों आयागा जब हम लाइब न्यूस खबर तो पक्की है यहां सिद्सेंदा नहीं यह तो गलत है रोक लगाई ज़ात तो आई क्यों यहां आना चाहिए और उन लोग यह सीili ले लो Athlete कमें अजल को आजवर में ना कंगााल हाना चाहिए क्यों व्हार वोना चाहिए नहीं होना ओक भीब बहुत गलत हुआ है दूसरे राज में दूसरे राज को नौकरी दिया जाथा जैसे वी पेसी टीचर में दे रहा है वैसे वहां गया था देने के लिए फीजिकल उसके साथ बहुत गलत हुआ है का करेंगे आप लोगो क्या है यहां है दमने मिलना चाहिए जैसे खर रहा है दूसरे राजबाले तो दो जाया व 나타sht भी Gerhإ सही है बात करेंगे हैं आप लोग पता है जो बंगाल में घटना घटा है वह बात करते हैं तोम यहां पर अच्छे से कुछ कोई दिखत नहीं हुता ते कि हम वहां जाएं तो इसा होना सही बात नहीं मांता जी या हम यहीं कि मुक्य मंतरी ममताजी से भी और आपने 15 ईंट माझा भी कि मतलद साथ इससे बात को मतलब सहीं नहीं हो रहा है जो पो जो मिफाल कंझे जाइगा। उसने की जौवर्स के नोखरी क्यों क्यों दिक्कत वाली वात है कि डॉमिसायल जागू है तो तुम क्यूं आये हो वो बिहार से तो बिहार सरकार को भी सीधा जवाब देना चाहिए एक बार में लेटर इसू कर देना चाहिए कि बिहार में भी डोमिसाल लागू हो गया आज रात से यह सबसे पहले बिहार सरकार को करना चाहिए तो सबसे पहला कहना तो वह यह कि उन्होंने और दूसरी बात उनको ये खुद ही ने पता था कि ये क्यों आए हैं वो गए थे सेंटरल गवर्वेंट का जीडी का उनका फिजिकल था और उनको लगा कि फजिशिम बंगाल का कोई एस्टेट का कोई एक्जाम होगा उसके लिए हुआ हैं लेकिन तो किसी भी एक्जाम के लिए हो तो कहें इंटर्फियर करेंगे दूसरे एस्टेट के स्टूडेंट को इंटर्फियर नहीं करना चाहिए और यहां तो एक पूरे पूरे राज के सरकारों के लिए एक सीख है कि ऐसा घटना किसी दूसरे स्टूडेंट में बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए अगर ऐसा घटना होता है तो इसमें तो सबसे पहले तो सुप्रीम कोट को ही एक्शन लेने ना चाहिए क्योंकि यह मौलीक अधिकार का उलंगन ह सबसे पहले तो सुप्रीम कोट को ही एक्शन लेना चाहिए क्योंकि भारत में हर स्टेट्स का बच्चा दूसरे स्टेट्स में फॉर्म भरते हैं एक्शाम देने जाते हैं और ऐसा लापड़वाई होगा तब तो जितना भी सेंट्रल गवर्मेंट का एक्शाम होता है तो यही डिमांड आने लगेगा कि भारत के जैसे बिहार है बिहार का कोई बच्चा अगर सीजियल का एमटीयस का रेलवे का फॉर्म भरता है तो सब देंगे के जिए ही बुद्चा करेगा कि मेरा एक्शाम बिहारे में दें और ऐसा संभव हो नहीं पाएगा क्योंकि पूरे अल उवर इंडिया के सब्सेद्वर्में यूपी का अगर ऐसा घटना बारवर देखने को मिलेगा तो पूरा बिहार वाला चाहेगा हमारा एसा नहीं संभव है तो यह आगे बहुत गंभीर मामला रूप ले सकता है इससे पहले इसको निप्टा देना चाहिए सरकार के माधियम से भी और सुप्रीम कोट के माधियम इसारे बिजारती हैं दर दिए बिजारती को नोकरी यहां नहीं मिनना चाहिए हम लोग को खुद ब्रुजगार हैं और जब यहां ब्रुजगारी का कमी है वहां पर रुजगार सपहले दे तब सरकार दरया दिली दिखा हैं बंगाल को घ्टना के लेकरे पूरे बिहार रुजगार के चात्र जो है एक गुसता है जिसतरे से गुसता है ये आप गुसता आपको दिखाए हम और ज्यान Border Institute से दिखाए ग्यान Mad Mandal के चात्र तो हैं अपना एक बिरोध परताशन किये माध्यम बनाए के चैनल के माध्यम से अपना एक बिरोध परताशन किये मैं संबुक मार कैमरा चैनलिस्ट यसो धर्मा के साथ पठना लाइव न्यूज खबर तो पक्की है